अभी मैं indara में हूँ और मेरे पीछे आपको श्री जगरुप यादव स्मारक महाविद्यालय की तस्वीरें आपको दिखाई दे रही होंगी। अभी मैं इस महाविद्यालय के ग्राउंड में हूँ और मैं आपसे जिस विषय में चर्चा करने जा रहा हूँ, इस समय उत्तर प्रदेश में बाबा जी का बुलडोज़र काफ़ी ज़ोर शोर से चल रहा है और ख़ास तौर से मऊ ज़िले में, मऊ ज़िले में जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, चूँकि भ्रष्टाचार के खिलाफ ये कार्रवाइयाँ होनी भी चाहिए, लेकिन इन कार्रवाइयों में थोड़ा गौर करने की ज़रूरत है। अब जैसे जिस कॉलेज का मैंने नाम लिया है, मेरे समझ से तकरीबन पंद्रह से बीस वर्ष पुराना ये कॉलेज होगा और इस कॉलेज को आज सरकारी ज़मीन में निर्माण दिखाकर उन्नीस तारीख को आदेश हो गया है, इस पे बुलडोज़र चलाया जाएगा, इसको तोड़ा जाएगा। बात बुलडोज़र चलाने की नहीं है, बात इस कॉलेज को तोड़ने की नहीं है, चूँकि ये संस्थाएं जो होती हैं, जो कॉलेज होते हैं, वो किसी पर्सनल काम के लिए उपयोग नहीं किए जाते हैं। ये पर्सनल संस्था ज़रूर है, लेकिन यहाँ गांव गिराव और इस क्षेत्र के बच्चे बच्चियाँ शिक्षा ग्रहण करने आते होंगे। ये भी सही है कि सरकारी ज़मीनों को बचाना चाहिए, बच, सरकारी ज़मीनों को बचाने की भी ज़रूरत है, लेकिन सवाल खड़ा होता है कि जब सरकारी ज़मीन में इसका निर्माण हो रहा था तो उस समय की सरकार और जो अधिकारी थे वो कहाँ थे? जब आप, आपके ज़िले में कोई गलत निर्माण करता है तो आप उस समय क्या करते हैं? उस समय ही क्यों नहीं उस निर्माण को रोका जाता है? अब इस कॉलेज के निर्माण में जितना खर्च आया होगा, करोड़ों की मात्रा में इसका खर्च आया होगा और इसको उन्नीस तारीख को तोड़ दिया जाएगा। अगर उसके पहले स्टे मिल जाती है, कोर्ट से अगर स्टे मिल जाए तो इसको प्रशासन के लोग नहीं तोड़ पाएंगे। लेकिन मेन जो बात है, मेन जो मुद्दा है, वो ये है कि ज़िले में या प्रदेश में जब अवैध निर्माण होते हैं तो ज़िले की टीमें, जो शासन प्रशासन के लोग होते हैं, वो करते क्या हैं? वो उस समय क्यों नहीं देख पाते हैं कि ये सरकारी ज़मीन पे बनाया जा रहा है, ये अवैध निर्माण है? चूँकि आप सोचेंगे तो इसका बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ता है। जो भारत की इकनॉमी है, जो अर्थव्यवस्था है, उस पर भी इसका एक बहुत बड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि आप इतनी बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें गिराएंगे तो जाहिर सी बात है कि अर्थव्यवस्था पर इसका प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। आप उन इमारतों को तोड़ते हैं जो अवैध तरीके से वसूली करके बनाई जाती हैं, वो तोड़ी जानी चाहिए। लेकिन यह विद्यालय है, इस विद्यालय के प्रबंधक द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है और आज आप सरकारी ज़मीन दिखाकर इसको तोड़ने की बात कर रहे हैं। एक नियम ऐसा भी होना चाहिए कि अगर किसी ने सरकारी ज़मीन पर कोई कॉलेज बना दिया है तो सरकारी ज़मीन की जो लागत होती है, जो उसका रेट होता है, उससे वो पहले वसूला जाए। अगर वो नहीं देता है तब उसके कॉलेज को तोड़ा जाए। ये नियम पर्सनली मेरा, अब ये मेरी सोच है, पर्सनल रूप से ये मैं बोल रहा हूँ, लेकिन होना चाहिए, क्योंकि जिसने निर्माण करवाया है उसकी आप करोड़ों की संपत्ति नष्ट करने जा रहे हैं, तो पहले आप सरकारी ज़मीन जितनी आप इस कॉलेज में आपकी गई है उसका अगर वो भरपाई कर देता है तो नहीं भी करना चाहिए। क्योंकि ये indara गांव की मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ और जहाँ की ये तस्वीर है ये ज़मीन ग्रामीण क्षेत्र की है। यहाँ मेरे वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ यही था कि कार्रवाइयाँ होनी भी चाहिए। कार्रवाइयाँ जो ज़िले में हो रही हैं वो आ, बहुत अच्छा है, ये सब होना चाहिए, लेकिन सरकारी ज़मीन पे जिन्होंने निर्माण किया है, जो जिस समय इस यहाँ निर्माण हो रहा था उस समय शासन प्रशासन के लोग क्या कर रहे थे, ये सबसे बड़ा सवाल है। शासन के लोगों को ये सोचना चाहिए कि जब अवैध निर्माण होता है तभी क्यों नहीं वो लोग इस काम को रोकने आते हैं। एक मामला और है, दरगाह क्षेत्र का मामला है, जो सरकारी आवास के पैसे से सरकारी ज़मीन पर आवास बना लिया गया है, उसको भी नोटिस दे दिया गया है तोड़ने के लिए। आप तोड़िए, अगर वो सरकारी ज़मीन में है तो तोड़िए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि सरकारी ज़मीन में सरकारी पैसे से सरकारी आवास का निर्माण हो गया, तो इसके पहले यहाँ के जो जिम्मेदार अधिकारी वो कहाँ थे, क्यों हो गया? आपको पता है कि सरकारी ज़मीन में किसी का किसी प्रकार का निर्माण नहीं रह सकता है, उसको आज नहीं कल तोड़ा जाएगा। लेकिन जब ये निर्माण होता है तब ये लोग कहाँ रहते हैं, जो ज़िले के बड़े-बड़े अधिकारी हैं, चाहे वो डीएम हुए, एसपी हुए, चाहे जिस तहसील अंतर्गत ये निर्माण होते हैं, ये लोग उस समय क्या करते हैं? बहुत बड़ा सवाल है। मेरी कोशिश रहेगी कि इन चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर कोई सरकारी ज़मीन पर अवैध निर्माण करता है तो उसको तत्काल रोकें कि वहाँ निर्माण निर्माण न हो पाए, नहीं तो निर्माण होगा फिर बाद में आप तोड़ेंगे तो हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था व्यवस्था पे इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा। ये तस्वीरें आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये डिग्री कॉलेज है, इसको 19 तारीख को तोड़ा जाएगा, लेकिन उसके पहले स्टे अगर मिल जाएगा तो ये नहीं टूटेगा। इस indara के डिग्री कॉलेज से ये मेरा प्रयास कैसा रहा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगले किसी वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।